Hello everyone, welcome to my kitchen. मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ वड़ा पाव की रेसिपी। वड़ा पाव महाराष्ट्र में बहुत ही पॉपुलर है। वड़ा पाव के साथ जो चटनी बनाई जाती है उसकी रेसिपी भी मैंने आपके साथ शेयर की है। आपको वीडियोस अच्छे लगें तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। वड़ा पाव सभी को बहुत पसंद आता है, ज़्यादातर महाराष्ट्रियन लोगों को, क्योंकि मुंबई में वड़ा पाव बहुत फेमस है। पहले हम वड़ा पाव की चटनी बनाएंगे। वड़ा पाव की चटनी बनाने के लिए मैंने मूंगफली के दाने लिए हैं आधा कटोरी, थोड़ा लहसुन लिया है, आधा चम्मच जीरा लिया है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, आधा चम्मच धनिया पाउडर लिया है और आधा चम्मच नमक लिया है। इन सारी चीज़ों को अब मैं पीस लूँगी। ये हमारी वड़ा पाव की चटनी बनकर तैयार है। इसके साथ वड़ा पाव बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए, ऐसी सूखी सूखी चटनी बनकर तैयार हो गई है। अब मैं हरी चटनी बनाऊंगी। ये ऑप्शनल है, बट आप एक बार इस चटनी के साथ वड़ा पाव ट्राई करके देखें। वड़ा पाव का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। इस चटनी को बनाने के लिए मैंने हरा धनिया लिया है, चार हरी मिर्च ली है, थोड़ी इमली ली है, थोड़ी दाली ली है। आपके पास दाली ना हो तो आप एक चम्मच बेसन भी डाल सकते हैं। दो लहसुन की कलियां ली है, आधा चम्मच जीरा लिया है, थोड़ा धनिया पाउडर लिया है और थोड़ा salt लिया है। एक चम्मच गुड़ डाल रही हूँ मैं यहाँ पर। थोड़ा पानी डालकर हम इसे पीस लेंगे। यह हमारी चटनी बन गई है। इसे एक बाउल में निकाल लें। अब हम वड़ा पाव की सब्ज़ी के लिए मसाला बनाएंगे। यहाँ पर मैंने सात से आठ हरी मिर्च ली है, तेज़ वाली मिर्ची है, थोड़ा अदरक लिया है, छः से सात लहसुन की कलियाँ ली है और थोड़ा हरा धनिया लिया है। इसे हम बिना पानी के पीस लेंगे। ये हमारा पेस्ट बनकर तैयार है। इसे एक बाउल में निकाल लें। अब हम आलू उबाल लेंगे। मैंने यहाँ पर चार आलू लिए थे, इन्हें अच्छे से उबाल कर मैश कर लिया है। एक चम्मच नमक डाला है यहाँ पर। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल सकते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है और एक चम्मच हल्दी ऐड की है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। कढ़ाई को गरम करें, उसमें एक चम्मच तेल डाल दें। बड़े चम्मच से तेल लिया है मैंने यहाँ पर। तेल के गरम होने पर एक चम्मच जीरा डालें, एक चम्मच राई डालें, थोड़ा हरा धनिया और करी पत्ता डालें। अब हमने जो मसाला बनाया है वो डाल दें, अदरक लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट। इस मसाले को हमें दो मिनट तक भुनना है।
अब हम ये आलू का मसाला मिला देंगे। वड़ा पाव को आप बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर दें। यह हमारी आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसमें हरा धनिया डाल दें और इस मसाले को ठंडा होने दें। यहाँ पर मैंने एक बाउल मोटा बेसन लिया है। आपके पास मोटा बेसन ना हो तो आप पतला बेसन भी ले सकते हैं और उसमें थोड़ा चावल का आटा ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक चम्मच नमक डाला है और आधा चम्मच हल्दी डाली है। इसमें मैं पानी डालकर एक गाढ़ा घोल तैयार कर लूँगी। मोटे बेसन से आलू वड़े की परत बहुत ही अच्छी आती है। इसमें धीरे धीरे पानी मिलाकर एक अच्छा गाढ़ा घोल तैयार कर लें। ये देखिए, एक घोल बनकर तैयार हो चुका है। हमें इस तरह से घोल बनाना है। अब हम वड़े के लिए तेल रख देंगे। आलू का मसाला ठंडा हो चुका है। अब हम इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। आप अपने हिसाब से इसके बॉल्स बना सकते हैं। अच्छे से बॉल्स बनाकर रख दें। अब हम इन्हें बेसन में डिप करेंगे और फ्राई करेंगे। मैं यहाँ पर चम्मच की सहायता से ये वड़े डालूँगी। आप इन्हें हाथ से भी डाल सकते हैं। इन्हें बेसन में डिप कर दें। तेल गरम हो चुका है। अब हम इसमें वड़ा तलेंगे। चम्मच की सहायता से एक एक वड़े को डाल दें। घर पर आलू वड़े बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और वड़ा पाव बहुत ही जल्दी बन जाता है। आप इसे कभी भी अपने घर पर बना सकते हैं और गरम-गरम सर्व कर सकते हैं। इन्हें पलटाना है। वड़े को हमें धीमी आंच पर अच्छे से फ्राई करना है। आलू वड़ों को हमें धीमी आंच पर अच्छे से फ्राई कर लेना है। इनका कलर ज़्यादा रेड नहीं होने देना है। ये हमारे गर्मा गर्म वड़े बनकर तैयार हैं। इसी तरह हम और भी वड़े फ्राई कर लेंगे, उसके बाद वड़ा पाव बनाएंगे। वड़ा पाव गरम गरम खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और घर पर बहुत ही आसानी से बन जाता है।
इन वड़ों को भी मैं अच्छे से तल लूँगी। ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। देखिए इसकी परत कितनी अच्छी लग रही है। अब हम वड़ा पाव के लिए हरी मिर्ची फ्राई करेंगे। वड़ा पाव के साथ हरी मिर्ची दी जाती है। जिसे तीखा खाना पसंद है उसे हरी मिर्च बहुत अच्छी लगती है वड़ा पाव के साथ। इसके ऊपर थोड़ा नमक डाल लें। यहाँ पर मैंने पाव लिए हैं, इन्हें बीच में से कट कर लिया है। दोनों पाव को अच्छे से बीच में से कट कर लिया है। आप भी अच्छे से कट कर लें। ये ऑलरेडी कट किए हुए थे पाव। सबसे पहले हम एक साइड पर हरी चटनी लगा लेंगे। इस चटनी से वड़ा पाव का स्वाद और भी बढ़ जाता है। एक साइड पर ऐसे अच्छे से चटनी लगा लें। अब हम दूसरी साइड पर लाल चटनी लगा लेंगे, जो वड़ा पाव के साथ मिलती है। ये चटनी मैंने मूंगफली के साथ बनाई है, आप कोकोनट के साथ भी बना सकते हैं। अब हम वड़े को बीच में रखेंगे और इसे पाव रखकर प्रेस कर देंगे। पाव के एक साइड पर हरी चटनी लगा लें और एक साइड पर लाल चटनी लगा दें और बीच में वड़ा रखकर उसे प्रेस कर दें। ये देखिए इस तरह से ये हमारे गर्मा-गर्म वड़ा पाव बनकर तैयार हैं। इसे हरी मिर्च के साथ सर्व करें। आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.